किसी चीज करने की जूरत है इसके अंदर आप सिधा का सिधा आप पढ़नी डालो और ग्रैन्वल निकालो जो यह जो प्रसेस है यह प्लास्टिक वेस्ट के लिए बहुत एक इंपॉर्डन चीज है क्योंकि आप किसी भी शाहर में जिसमें हलो और वेल्कम बेक टू आर चैनल इंडस्ट्री कनेट ग्लोबल आज हम आए हैं बायो डिग्रेडल एक्सपोट 2023 के एक्जीबिटर हिमाल्यान ग्रीन स्टॉल्स पर अगर यह मेरा नाम आश्टोष है यह हमारी कंपनी ने यह मिशीन डिवलप करी है जो मिनी रिस्यक्लिंग मशीन है हमारा कंसेप्ट है वेस्टू वेल्ट वेस्टू वेल्ट क्या चीज है कि अगर यह मिशीन के सबसे बड़ा खासियत के हैं इसके लिए कोई स्किल्ड चीज है हंड्रेट एंट्वेंटी स्केर फिट्स के लिए मिशीन इस्टॉल हो जाती है विद लो पावर के पैस्टी आपको जो दूसरी रिस्यक्लिंग मिशीन उसके लिए आपको 20-50-60 किलो वाट का लोट चाहिए होता है पर ना इसके दर हैगलो करने की जूरत है ना किस प्लास्टिकम मिल जाते है किसी भी कबार ओले से अप 50 रूपी के लोगे इंदर प्लास्टिक लेते हो 50 रूपी के लेते तो 15000 पर शणियों पर बेचते हो तो 80-90 रूपीज का गरनावल गिरता है तो 30 to 40 पर कीज़ी आपको रीशाइक्लिंग बिस्नस पर देंदर मिलता है अगर आप एक दिन के अंदर करते हो तो आप पूरा आप साथ से आठ अजार रपे ग्रॉस कमाते हो और नेट के अंदर चार से पांच अजार रपे आप डेली कमा सकते हो विदा लो इन्वेस्टमेंट हाँ और इसका सबसे बड़ा खासियत के हैं कि आपको कोई स्किल्ड लेबर की जूट नहीं है आप दूसरा रिसाइकलिंग मिशीन के अंदर आपको चाली से पंतालीज आरपे के स्किल्ड लेबर के लिए चल सकता है यह नॉमल एक इंसान पांदिन की ट्रेनिंग के बाद भी चला सकता है और यह पांदिन की ट्रेनिंग भी हम ही प्रवाइड करते हैं उसको और इस मिशीन का जो टोटल कॉस्टिंग है यह पूरा प्रजेक्ट जो है विद इलेक्रिसिटी किनेक्शन सीटी सीटी और मिशीन का कॉस्ट दस लाख रुपे के अंदर आपका सारा का सारा सारा इंस्टॉलेशन हो जाता है इंक्लूडिंग इलेक्टिक सीटी किनेक्शन उसके अंदर इलेक्रिसिटी की स्क्योर्टी भी है और आपका सिप पलिशन कंट्रोल बोड के जो सर्टिफिकेट की चार्जीज है वो सब कुछ चीसी में इंक्लूडिड है तो इस से आप क्य कोई बी चीज आप रिसेकल कर सकते हैं और रिसेकल बेचने के अंदर कोई आपको दिक्कत नहीं होती आप किसी भी आप जाओ गे तो आप किसी भी जो प्लास्टिक मैश्टिक्टिंग कंपणी के जाओ गए वह साथ के साथ का दाना क्रीद लेता है और अगर आपको ये एक आवेश्ट को जो जो जेनरेट होता है उसको-षतम करने के लिए बहुती सार्थक है अभी जैसे यह मशीन है उसके न दर हम बस यह जो प्लास्टिक का वेस्ट है हम ऐसे डालेंगे भी यह मशीन के अंदर ये स्क्रू इसको आगे की दूर के तरफ आके, इसको मेल्ट करके, डाइफ़ेसक प्लिघ क्वाद पर गिर जा एक जाके दाना गिर रहा है, आप देख सकते हैं ये दाना मैं ईसके अंदर कोई स्किल-ण लेबर की जरूरत में है, सबसे बड़ी जरूरत है अब जितना भी वेस्ट है इसका कपैस्टी है 300-400 किलो पर दे के हिसाब से एक शिफ्ट में यह दाना गिराती है